तो ये गाड़ी पहले आपको DDIS के साथ भी आदी थी वह है मारूती शुजुकी का डीजल एंजन बट अब ब्याइस नॉम्स आने के बाद मारूती शुजुकी अपने डीजल एंजन को डिसकांटिन्यू कर चुकी है इंडिया में और आपको यहां पर सिर्फ एक पेट्रोल मिलता है इस गाड़ी में और अगर उसके एंजन डिस्प्रिस्मेंट की बात करूं तो वह आता है 1.2 लीटर के नाचली आस्परेटेटेट फोर्स दिंडर पेट्रोल एंजन की साथ जो प्रड्यूस करता है करीब 89 बहप की पावर और 113 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क तो तो आपको दिखा देता हूं पहले आपको ऐसी को जहाँ पर चावी मिलती है प्रीफेसलिट में आपको ऐसी ही को चावी देखने को मिलती है इसमें थीन बटन जे लॉक अनलोग और बूट ओपनिंग का यहां बटन दिया गया है एंड यह पुच बटन स्टार्ट के साथ असवेल आपको यहां पर स्मार्ट की फाप देखने को मिलता है और यहां पे आप इसकी अंदर से मैनुल की भी निकाल सकते है तो इनकेस अगर आपकी गाड़ी की की बैटरी डाइक कर जाए तो आप इसको यूस कर सकते है इस गाड़ी के अगहर मैं लेंथ की बात करूं य इसमें एक 1.2 लिटर का naturally aspirated 4-cylinder का petrol engine मिलता है और उसके साथ-साथ मैं बात करूँ इसमें आपको AMT का option मिलता है 5-speed AMT आता है automated manual transmission तो अगर आप manual gearbox नहीं लेना चाहते हैं तो आपको आपको AMT का option ज़रूर दिखाई देगा अगर आप इसकी competition की बात करें यह गाड़ी compete करती है Ford Aspire, Hyundai Aura और Tata Tigor जैसी गाड़ियों के साथ और इसका जो main contender है वो बन जाता है Honda Amaze जो एक ही टक्कर की गाड़ियां है मैं कहूंगा बट आपको इस segment में भी काफी जादा option मिलती है अब चली front end से शुडू करते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलते हैं LED projector headlamps along with this LED daytime lighting lamp जो बेहदी सुन्दर लगता है और नीचे आपको यहाँ पर दिया गया है fog lamp आप chrome की finishing देख सकते हैं chrome आपको यहाँ पर बहुत ही जादा इसका chrome काफी जादा इस्तेमाल है तो गाड़ी यह काफी प्रिम्यूम फील कराता है अगर आप इसको आगे से देखेंगे तो यह ZXI plus top end variant है जो auto gear shift technology की साथ आता है जैसा हम आपको बता चुका हूं अगर आप इसके नीचे वाला variant है उसमें आपको auto headlamp से मिलेंगे बड़ इसमें आपको यहाँ पर दिया गया है अगर आप headlamp की भी बात करेंगे ZXI variant में आपको हालोजन मिलता है यहाँ पर आपको LED का इस्तेमाल मिलेगा टो LED ओविसल्य जादा एक बहतर टेकनोलोजी अगर आप headlamp से में बात करेंगे यहाँ आपको मिलता है हालोजन इंडिकेटर तो आप देख सकते हैं फेस्लिफ्टे वर्जिन बाले एंजिन आए तो आपको यहाँ पर नीचे डिफ्रेंस में क्या मिलता है आपको यहाँ ग फोड़ी ग्रिल मिलती है थी उसे में slats अलग तरह के थे बढ़ आपको यहां पर chrome surrounds के साथ horizontal slats दिये गए हैं जो काफी अच्छे लगते हैं and definitely facelift का मतलब ही होता है कि गाड़ी को थोड़ा एक refreshing look देने का यहां पर मारुदी Suzuki ने ट्राइ किया है so I think they have succeeded there also so let's talk about the tires in this car you get 185 65 R 15-inch diamond cut alloy wheels so you can see that you get multi-spoke alloy wheels here and you get this dual tone finish with chrome and piano black so you get this dual tone finish with chrome and piano black so this is also good but if you use 16-inch tires here then it will be better even for high speed stability you get disc brakes on the front and you get so river me drum brakes मिलते हैं and अगर आप गाड़ी की ground clearance की बात करें तो आपको यहां पर दी गही है 163 mm की ground clearance जो काफी decent है और खराब सडकों में अगर आप जा रहे हो तो आपको यहां पर थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती हो उस आसपेक्ट में क्योंकि speed bumps वगेरा हमें अगर आप देखेंगे तो अगर गाड़ी आपकी loaded हो पांस लोगों के साथ तो वहां पर उसके ताच होने का जरूर चांस रहता है जब आप इसको चला रहे होएंगे अब बाकी aspects ही बात करें तो पहले तो आप देखी जिए गाड़ी काफी balanced लगती है in terms of dimensions तो आपको ऐसा कभी भी नहीं लगेगा कि आपकी गाड़ी unbalanced in terms of dimensions या भार से अगली दिख रही है because this is not the case with the Maruti Suzu की desire काफी decent design language है इसकी and yeah I think सबको ही पसंद आजाती है अगर आप Cosmetically इसको जच करेंगे तो यहां पर मिलता है आपको request sensor for the keyless entry जैसा आपको बता चुका हूं आपको यहां पर पुश बटन स्टार्ट का भी option मिलता है स्मार्ट की फ़ब है आपको क्रोम की बिडिंग मेलेगी जो across the side run करती है इसको एक प्रीमियम अपील देने के यहां पर जो बी पिलर आपको blacked out मिलता है रेट की कॉमिनेशन के साथ तो वो इसको एक sportry touch land करता है again अब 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 आपको दर्वादा दिखाना चाहूंगा so first of all the build quality is not very great I would like to point out because even if I push the door with one hand the door will completely open so that is definitely not a good thing अगर आप करेंगे तो अब आपको दोर पाट करेंगे तो so this is definitely a good thing because the car is claustrophobic नहीं फील होटी and थोड़ी प्रीमियम भी जादा लगती अगर आपको बेज का इस्तेमाल देखेंगे किसी भी गाड़ी में आपको फाबरेक मिलता है थोड़ी पहुत्तचें लेदर नहीं है आपको एक पथलीजी शीट अपर अप्लास्टिक के उपपर थोड़ा बदो प्रीमियम टच मिलता है और थोड़ा प्रीमियम एसेंस लाता है और यहापको एक टेक्च्चुर्ड फिनिश मिलती है तो यह यह भोडन टाइप फैनिश जो आपको पर प्रोवाइट करी है यह पर मिलते है उलेक्टिकल एजस्टमेंट आज रिट्राक्टिंग का आपको ऑप्षन दिया गया है तो अगर आप आपर आपर बाकी switches देखेंगे तुप को अपको अगर के अग्याजसमेंट के आपर बको अगर बटन पर अग्या कहुँ गहा है तो अगर पुछ बुटन स्टार्ट अन्हीं होएगा तब आप शुट्टन स्टार्ट ऑन कि अगनिशन तब अजा के आप अगर तो यह मुझे थोड़ा फ्लॉव लगता है जो युन्दाइ अपनी गाड़ियों में प्रवाइड करता है क्योंकि आप युन्दाइ की गाड़ियों में इंगिशन बंद करके भी यह स्विचेश को उसकते हैं यहां पर आपको मिलता है बॉटल अलोंग विद मैगजीन अप्लास्टिक कॉलिटी इस अचो नॉट वेरी ग्रेट ओवर यह बट आपको स्पीकर प्रेस्मेंट वगेरा यहां दी गई है now coming to the seating adjustment option यहां पर आपको height adjustable seats मेलती है fabric है beige में they look really nice and यहां पर आपको height adjustment का option तो मिलता ही है बाकी recline कर सकते है and definitely seat comfort seats वगेरा भी आपको part sharing यहां पर दिखाई देगी they are quite similar to the Maruti Sulukki brezza except for the fact that the fabric upholstery is of a different color but यहां पर आपको part sharing has been carried on over here also you see this button set up in almost every Maruti Sulukki car and here you can see a little bit of space now let me talk about footwell here you can see a small footrest here you can see a dead pedal and here you can see a accelerator brake because this is the AMT variant and here you can see idle start stop off and on so you can see a regenerative braking function here which is mild hybrid technology Maruti Sulukki smart hybrid and here you can see an electronic stability program here you can see a button on and off here and here you can see a headlight leveling here you can see a headlight level and here you can see an option on the safety features of this car two airbags ABS-CBD and you can see brake assist along with electronic stability program because it is AMT variant and if I sit inside and if I give you a overview of this cabin so when you sit in the first cabin the cabin will feel quite premium and nice you have a lot of upmarket feel so first of all you have to write the steering wheel so first of all you have to write the engine start stop and I am on the ignition so you can see an idea of lighting in this cabin so here you can see flat bottom steering wheel so the wood inserts have been carried on over here also and here you can see leather wrapped here all the way up and down here you can see volume on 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 under the button mode so if I am on the infotainment system so you have like this 7 inch smart play infotainment system to tell you about details about this one but before that you have to get volume up down so you can see that you can do here and cruise control ZXI plus variant exclusive if you take the ZXI variant you will not get cruise control नहीं मेलेगा, so definitely cruise control एक काम का feature हो जाता है जब आप हाइवेस पे cruise कर रहे हो हाला कि इंडिया में बैसे situations आती ही नहीं क्योंकि काफी ट्राफिक कंडिशन्स काफी आडवर्स हैं बट फिर भी अगर आप क्रूश कंटोर हाइवेव अगेरा पर गाड़ी चलाते हैं तो यह आपके लिए काफी काम का feature हो जाता है यहां पर आपको मिलते हैं कॉल एकसेट डिलाइन और वोइस कमांड के बटन तो यहां से आपको सिर्फ टेल्ट को ऑप्शन दिया गया है तो आप इसको चिरफ टेल्ट के साब से अज़स्स कर सकते हैं यहां कमिंगें यहां कि अपको सनुप सथ क्याओ यहां को सॉचट और गयं हो तो यहां काथ संस्के में fast lol हो जाता है अंदर अगर मल्टी इंफर्मेशन दिस्प्ले की बात करों दिस देफिनेटली हाइलेट आफ दिस कार मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगता है काफी कालरफुल दिस्प्लेइ कहीं आपको यह मारुती शुकी बलीनो या सियास की भी आद दिलाएगा और अर्टे इसने टाइम आपकी गाड़ी आइडल में खडी रही है बाकि आपको एक क्लॉक टाइप यहां पर चीज दी गई है बाकी होम पेज हो गया और आपको यहां पर कंपस दिया गया है तो डेफिनेटली काफी पेकुलियर्ली डिसाइन किया गया इसको अच्छा लगता है आप 9.2-liter का एंजिन आपको मैं बता चुका हूँ इस गाड़ी में आपको अफर किया गया है अब आगे बढ़ते वे इसकी हाइलाइट पी तो सेंटर कॉन्सोल की है वो है इसका 7-inch का स्मार्ट प्ले टॉट्स्क्री इन्फोटेंट सिस्टम एक बात मुझे यहां पर पॉंट पता देगा अगर मैं होम पर जाओ यहां पर तो यहां पर सारी डिटेल्स मिलती है एफम वगेरा एंड जो टाइल्स है यह भी कालरफूल है तो आपको काफी अच्छी लगए एंड मीडिया फोन कनेक्ट अपको मिलता है तो आप केबल के थू यहां पर कनेक्ट कर सकते है तो आपको यहां पर सारी डिटेल्स मिलती है काफी बेसिक चीजे यह बाकि एफम और की सेटिंग आप कर सकते है आपको अबशी बेस्ट मेडर और टेबल को अज़स्ट करने को अप्सिन बेस्ट अगेरा आपने इसाब से अज़स्ट कर सकते हैं हाला कि उससे आफी फारक अपर जाता है ओडियो कॉलिटी में जो मैंने एक्सपीडेंस किया है अपको इस गाड़ी में मिलते हैं चार स्पीकर और दो ट्वीटर जो अपिलर पर मांटेड आप देख सकते हैं आपको यहां दिये गए हैं बाकि आप फोन ओन कर सकते हैं आपको सारी चीजे मिलती हैं काफी डीसेंट है आपको लागी नहीं लगने वाला अगर आप युंडाय और से भी कंपेर करेंगे तो युंडाय ओला का आपको स्लाइटली बेटर मिलेगा बर डेफिनेटली यह भी कोई ज्यादा पीछे नहीं है और आपको यहां पर ब्लुटूथ तो मिलता है यह यू अपर इस काड़ी की AMT gearbox की बात करने परेले तो आपको मिलने रिवर्स नूटल ड्राइव और मान्यूल में आप इसको शिफ्ट का सकते हैं 5-speed AMT है अला कि अब इस सेग्मेंट में आपको अमेज में CVT वी मिलता है बट AMT उतना जादा कोई आपको fun to drive नहीं मिलने वाला इ सेंसर्स अद फिनिश अलसो व या न यहां यह काफी रॉष पेस मिलती है इसमें आप नीचे छोटा मोटा फोन अगरा रख सकते है अन्यूल हंटरी है अद यू गेट 12 वोल चार्जिंग स्केट ओवर्यर रोच तो हैंड रस तो नहीं है बटे बाराइव डार बारी गुट definitely good but the plastic quality is hard completely you can't get any soft touch and its not very premium also but the colors are good here and the glove box is also quite small small little things will come here now you can get an internal rearview mirror which is manually adjustable day and night you can switch it from here you have given a ticket holder and there is a light also offered over here and the sun visor over here has a mirror also so there is a shisha for watching and definitely this plastic quality could have been better but you get a decent cabin here if you go there it will be premium this cabin because if you look at the multi-information display or steering you get a leather approach here so it definitely feels quite nice in the cabin except for the fact that the plastic quality can be better so let's go back and tell you that the back of the app is given here and there is a new space before I set the front seat of my height 5 feet and 10 inches is my height and here you can turn on and off this button and you can also turn off the car I will tell you about the rear seating experience so there is one thing about Maruti Suzuki here when you unlock the car one time then only the driver's door will unlock and when you unlock the other time then you will unlock the back doors so it will also get the feature in Nexa cars and you also get the feature here and that is definitely a good safety feature because it protects you from theft so that is definitely one thing I appreciate and here you can see the plastic quality is again a combination of black and beige here you get hard plastics here you get no fabric you can see it hard and the panel gaps are also you can see so there is definitely scope of improvement over here the panel gaps are not very uniform you get a little cheap plastic quality here and here you have a rear power windows switch and speaker placement and there is a bottle holder offer over here also so let's get into Maruti Suzuki's desire and judge how much space this car offers so the front seat mirror height is set 5 feet and 10 inches height you have front adjustable headrests and if I talk about legroom so legroom you get something like this so now you can see the rear seat is at least 7 inches so you will not have any trouble in the rear seat but under the air support is really lacking over here so you will see under the air support now I have less and my height is quite average 5 feet and 10 inches so if there is no longer person so there is no problem here under the air support but under the air support there is a lot lacking here so that is definitely is to improve for Maruti you get rear race events they are the same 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 so if they are vertically placed they are the same but they are the same the upper body will be direct so I will tell you about this I will tell you here you get a 12V charging socket you can charge the devices and here you get a little space in which you can keep coins you have a seat pocket here and the middle hump you get very small so there is a third passenger here you can sit and if I talk about headrests the headrests you get adjustable isofix child seat mounts and you get an armrest also with twin cup holders and if I talk about headroom then you get something like this there is a headroom here it is 2-3 inches so here there is a 6 feet tall person there is a higher height from that extraordinary height so here you can see a little difference in the headroom there is definitely and if you talk about here then you have given a reading lamp which is in halogen finished yellow light you have provided here and the seat belts you can see height adjust fixed seat belts you have given here and as I have told you we have two airbags ABS EBD brake assist electronic stability program and hill hold control and safety and traction related features so let's go I will tell you about boot space about this and if you come to rear end you will get something here you will get something so first you will get something here it is almost the same no major changes done over here so here you get LED tail lamps you get LED strip you have an indicator here which is halogen but the upper part has been finished in LED and the night it looks good you will get a reverse parking camera as well as 4 parking sensors so the reverse parking camera ZXI plus variant has been given and the rest of the features that you get missing in ZXI variant I have already told you so you can see it in the video and in the video you can see it and after you talk about the desire bagging and chrome used here very good chrome used here to uplift the rear end and as I have told you this is a compact sedan here you get good space along with good boot space also the passengers comfort it's not like a compact SUV so it's not that rugged but you get space here in the coming to the boot space of this car I have told you that Chabi you get this so you can unlock the boot from it so you can see the boot is opened and in fact it doesn't get unlocked it gets opened so this is a positive point about the boot you have the brake stop lamp here integrated you have the rear defogger that's definitely a good thing now coming over here you get the boot space which is quite decent I say and it's not very practical because I'll tell you why I have reasons to say that you get the boot space here you get the boot space you get the load so if you want to remove it it's a little inconvenient it's a little unpractical but you can see the spare wheel below it's definitely not an alloy so cost cutting done over here but in this segment you don't get the alloy in any other car as a spare wheel so there's no problem there and you can see the boot lamp you can see the boot lamp the boot lamp and the space I would say is decently practical it's not high in practicality but you can keep the space here you can keep the decent size and and because of the load it's not much practical and if you can see you get exposed metal here if there's insulation or carpeting then it's more premium you can see exposed wires here so that way Maruti has done cost cutting over here as well so guys thank you for watching this video please like, share, subscribe and also comment and suggestions below and don't forget to follow me on Instagram myID is thecarshow underscore barjoli and if you want to go to this car on road then I will tell you that it is 9,91,000 on road gurgaon so this is for Guru Gram this is for Haryana and it will be a different price on road but if you have any queries then you can ask me in the comments thank you for watching this video Thank you